नमस्कार प्यारे विदार्थियों एक बार फिर आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल संदीव मास्टर ओनलाइन क्लासिज पे हमने कल पड़ा था हरियाना में जो राजनेतिक धार्मिक आंदोलन हुए थे और जो रियास्तें थी जिनोंने विद्रो किया था 1857 के रिवोल्ट में और जो सासक थे जिनोंने अहम भूमी का निभाई थी उनके बारे में हमने पड़ा और 1803 की जो सरजी अंजुन गाउं की सं तो आज का टोपिक रहेगा आपका वह रहेगा हरियाना में राजनेतिक जागरन थाबने काकर नर्स का पेपर में सिधा डिरेक्ट लिक वैसन पूछता है तो आईए पढ़ते हैं स्टार्ट करते हैं जो अठाई दिसंबर है सबसे पहला जो कुएंट है हरियाना का राजनेतिक जागर्ण में योगदान में तो अठाई दिसंबर 1885 को क्या होता है बंबई के तेजपाल संस्कृत क 2880 में जो बंबई का तेजपाल संस्कृत कॉलेज है तो वहां पे भात्र परति निदियों के दुआरा कांग्रेज की गया कांगरेज का गठन किया गया और इसमें जो बहत्र परति निदियों में आपका अमबाला के लाला मूरलेधर सामिल थे काफी पर क्वेस्ट जो बहातर परतिनीदी थे बंबई के तेजपाल संस्कृत कोलेज में जिनोंने कांगरेज की स्तापना की थी तो उन बहातर परतिनीदियों में यानि कि अंबाला के किस व्यक्ति ने हिंस्ता लिया था तो अंबाला के व्यक्ति थे लाला मुरलिधर भातर परतिनी दियों आ गए अगर आपसे पूछे तो अंबाला के लाला मुरलिधर सामिल थे नेक्स्ट है आपका अंबाडा में कांग्रेश की साखा खुली और इन्ही के प्रियासों से जो अंबाडा है वहाँ पे क्या खुली कांग्रेश की साखा खुली अगर पूछ लिया जाए अंबाला में कांगरिस की साखा किन के प्रियासों से खुली तो खुली लाला मुरली धर के प्रियासों से और लाला मुरली धर अंबाला के थे और जो भातर जो सदस्चे थे संस्कृत जो कोलेज था बंबई के अंदर वहां पे 1880 में कांगरिस की ने हुआ कलकत्ता में कब हुआ ऐथा правда इस अरवेशन में हरियाना के दो व्यक्तिव gefragt क्या हुआ कि तो धा浜जर का जजजर के थे पंडित द湧्याल सर्मा और रोहत के थे बाबू बालमुकंद गुप्त इन दोनों किया किया का गांग्रश को अधिवस्थ हुए था कलकत्ता ए TikTok 1806 में तो जो दू गणमाने वक्ती थे उन्होंने हिस्था लिया था तो अगर आज सब्कूछे आपका पूछ है कांग्रश का जो दूसरा दिवस्था कब अधिवस्थे का कब हुआ राए को जाता है जो हिसार है आपका वहां पे अगर कांगरेश की स्तापना पूछ ले तो उसका सरे किसे जाता है उसको जाता है सरे लाला लाजबत राए को और कब खोली थी वहां पे कांगरेश की साखा 1887 में खोली थी और जो फौर्थ इलाबाद अधिवेशन था जो फौ हिसार में कांग्रेश की स्तापना पूछ ले तो 1887 में यानि कि किसके प्रियासों से खुली थी वो खुली थी लाला लाजबत राएगे द्वारा और फौर्थ जो इलाबाद अधिवेशन हुआ था गुआ था 1888 में तो हिसार के पटने निधी के रूप में यानि कि हिंसा लिया था किसने लिया था लाला लाजबत राएगे ने हिंसा लिया था कांग्रेश की पर्थम जो सारजुनिक सभा है अगर पूछले कहां हुई थी तो वो हुई थी रोतक में और कब हुई थी 1888 में अगर आज के बाद यहां से पूछें तो आप जवाब देना है यानि कि कांग्रेश की इस्तापना कब हुई थी 28 दिसंबर 1885 और कहां पे हुई थी बंबे के तेजबा संस्कृत कोलेज में कितने परतिनेजियों ने हिस्सा लिया था 22 हरियाना से कौन थे लाला मुरलेधर और यहीं पे बाडा में कांग्रेश की स्तापना या साखा खुली थी किषके प्रियासों से लाला मुरलेधर के प्रियासों से कांग्रेश का दूसरा अधिवेशन कब हुआ था 1886 में कहां गवए था कलकतः अधिवेशन में किन दो सज़श्यों ने या किन दो गणमाने व अधिवेशन हुआ था 1888 में तो यहां से लाला लाजबत राई ने हिसार के प्रतिनिदी के तोर पे हिंसा लिया था अधिवेशन में तो कांगरिश की पर्थम सारदनिक सभा आप से पूछ ले तो कहां हुई थी रोत्तग में हुई थी जो 1907 था, 1907 के आते आते हरियाना के पर्थिये कगाओं में कांगरिश की साखाएं खुल चुकी थी और 1907 में ही क्या होता है लाला लाजबत राई को देश से निर्वासित कर दिया गया यानि कि पंजाब और हरियाना में जो बढ़ती यानि कि महता थी लाला लाजबत राएगी और उसको देखते हुए जो लाला लाजबत राएगी उसको देश से निर्वासित करके माडले जेल, माडले जेल कहां पे बर्मा में भेज दिया गया 1907 में लाला लाजबत राई की हरियाना में और पंजाब में बढ़ती महता को देखके उनको निर्वासित कर माडले जेल बर्मा भेज दिया गया 1907 में ही क्या होता है 1907 में ही अंबाडा के उपायुक्त के बंगले पर बंभैंका गया यानि कि जो परतिकिरिया हो रही थी करांतिकारियों के दुआरा तो उनके दुआरा 1907 में अंबाडा के उपायुक्त के बंगले पर बंभैंका गया और अंबाडा में वेद लेखराम था एक वक्ति और एक था यस्पाल उन्होंने एक बम फैक्टरी की स्थापना की आप से पूछ लेगा अंबाडा में बम फैक्टरी की स्थापना किसने की यस्पाल और वेद लेखराम ने की तो अंबाडा के उपायुक के बंगले पर बम कब फेका गया 1907 में मांडले जेल में बर्मा या निर्वासित करके लाला लाजपतराईगों का भेजा गया 1907 में कब तक हरियाना में परतिये गाउं में कांगरेशी साका खुल चुकी थी तो 1907 नेक्स्ट है आपका यानि की हरियाना के जो पत्रकार थे वरिष्ट पत्रकार थे या फिर उन्होंने क्या लिखा था सिव संभू का चिठा काफी बार पुछा गया है सिव संभू का जो चिठा है किसने लिखा था बाल मुकंद गोप्त ने लिखा था और जो सिव संभू का चिठा हैं बालमकब्द गुप्त के दुआरा मारले मिंटों के जो सुधार थे उनके उपर कठोर India की गई थी और जो स Nosambhu का चिठा है क्या है कि विंगयातमक कठाकस है जो मारले मिंटों सुधार है उनके उपर तो जहें विंगयातमक कठाकस है तो शिम चम्बू का जिठा किस ने लिखा बाल मुकंद गुप्त ने लिखा और मारले मिंटे के सुधारों पर कठोर परती किरिया इसके दिवारा उन्होंने व्यक्त की नेक्स्ट है पर्थम विसव्यूद पर्थम विसव्यूद 1914 से 1918 तक चला था और इसी दुरान सैना में यूवा की भरती हितू अभ्यान चलाया गया था जो पर्थम विसुईुध है 1914 से 1918 तक चलाया गया था और इसी दौरान जो यूवा हैं उनको सैना में भरती करने हितू एक अभ्यान चलाया गया था तो इस अभ्यान का विरोध किस ने किया था पंडित नेकी राम सर्मा ने किया था जो युवां को सैना में भरती करने का अभ्यान चला गया था पर्थम विश्व युद के दुरान तो उसका विरोध पूछा गया है पेपर में तो किस ने किया था पंडित नेकी राम सर्मा के क्या होता है महातमा गांदी को गिरफतार कर लिया जाता है कहां से पलवल रेल्वे स्टेशन से कब किया 10 अप्राइल 1909 को दोनों क्वेसन पुछे गई है डेट पुछी गई है जगाय पुछी गई है तो अगर आपसे पुछे तो कब किया गया 10 अप्राइल 1909 को पहली बार 10 अप्रेल 1909 को महात्मा गांधी को पलवल रेल्वे स्टेशन से गिरफतार किया गया 6 अप्रेल 1909 को क्या होता है 6 अप्रेल 1909 को रोलेट एक्ट के विरोध में रोग तक में क्या होती है विशाल सभा होती है तो रोत्तक में उत्योर कब होती है 6 अपरेल 1909 में नेक्स्ट है आपका 30 जुलाई 1909 यहाँ पर क्या है 6 अपरेल 1909 10 अपरेल 1909 और यहाँ पर क्या है 30 जुलाई 1909 तो यहाँ पर क्या है गांधी को गिरफतार किया गया हिसार से महातमा गांधी की पर्फतारी 10 अपरेल 1909 को बिचे आप से तो महातमा गांधी को गिरफतार कहां से किया गया था पलवल रेलवे स्टेशन से और ढूसरी बास जुलाई और इस हिसार से किया गया था 1920 में एहस्योग आंदोलन समंदी पर्थम सभा का आयोजन किया गया जो 1920 में एहस्योग आंदोलन चलाया गया था और इसमें क्या हुआ था इस आंदोलन की जो पर्थम सभा मतलोब चलाई गई थी 1920 में तो 1920 में ऐस्योग आंदोलन समंदी पर्थम सभा का आयोजन किया गया था, वो किया गया था कहां पे, वो किया गया था रोतक में और अधक्स तक इसने की थी, वो की थी लाला लाजपत राएने, जो आपका 1920 में ऐस्योग आंदोलन की पर्थम सभा हुई थी, कि उसका अस्तान कहां ते सान हुई थी वो पनिपतं में हुई और अधिक्सता कि स्निकीती लाला लाजपतर आए ने की थी और लाला मुलिधर कहां से थे अंबाळा से थे और इनहोंने क्या कर दिया था एहस obviously anальный के दोरान अपना या या बादूर का समान था वो वापिस लुटा दिया था सवदेशी परचार हित्तु यानि कि ऐसे हो गांदोलन के दुरान सवदेशी परचार का नारा दिया गया था तो यहां पर मदन मोहन मालविया और मोहमद अली अक्टूबर 1901 में कहां आये थे यह आये थे रोतक दो व्यक्ति थे सवदे और यही जो नारा है आपका लूकल पलस यही क्या दिया है मोधी ने दिया है सवदेशी अपनाओ तो यानि कि सवदेशी परचार हित्तु आपसे पूछ लेगा दो व्यक्ति कौन से थे जो रोतक में आये थे तो थे मदन मोहन मालविय और मोहमद अली कभ आये थे अक्टू उच्विदाले की नीव रखी गई हरियाणा में राष्ट्रिय सिक्सा को बढ़ावा देने के लिए फरवरी 1921 में क्या किया जाता है महात्मा गांधी के दुआरा वेश्य उच्विदाले की नीव रखी जाती है नेक्स्ट है आपका 1921 1921 में ही क्या होता है रोतक में प्रिंस ओफ वेल्स का आगमन होता है और इसका क्या किया जाता है इसके आगमन का बहिसकार किया जाता है 1921 में रोतक के अंदर भारतिय जन्ता या क्रांति कारियों के दुआरा प्रिंस ओफ वेल्स के आगमन का बहिसकार किया जाता है तो आप से पूछ लेगा हरियाना के अंदर प 1939-1929 की तो उन्य सो उनाती में क्या होता है वायसराइ लाउड इर्विन की रेल் गाड़ी को उड़ाने के लिए लाए गए बंव कहां पे बने थे रोतक में यानि कि वाइसराय लौड इर्वन की जो रेल गाड़ी है उसमे बम फैका जाता है और जो बम बनाए गए थे इसकी गाड़ी फैकने वाले कहां बनाए गए थे वो रोतक में बनाए गए थे यानि कि वाइसराय लौड इर्वन की रेल गाड़ी को उडाने के लिए लाए गए एक बम, कहां पे त्यार किये गए थे, question पूचा गया है, तो रोहतक में पूचा गया है, और सबसे ज़्यादा जो क्रांती कारी गती विदियों का कैंदर था, वो कौन सा था आपका? वो था अंबाडा, ये भी परसनल पूचा गया है, अठेंतर सत्य ग्राहियों का चेयन किया गया, और उनमें से एक थे, अंबाडा के, और उनका नाम क्या था? लाला सुर्जभान, ये भी परसनल पूचा गया है, सबन्या वग्या आजोलन, डांडी मार्च के दुरान गांदी दवरा, चेयनित अठेंतर, जो सत्य ग्राहियों थे, उनमें से एक हर्याना के थे, उनका नाम बताओ, तो उनका नाम था लाला सुर्जभान, लाला सुर्जभान, तो उमीद करते हैं, आपको वीडियो अच्छी लगियों होगी, तो प्लीज जादा से जादा चैनल को लाइक करें, सेयर करें, कमेंट करें, और सबस्क्राइब करें, और बैल आइकन को प्रेस करना ना भोलें, ताकि जो आणे वाले न्यू वीडियो हैं, उनका नोटिफिकेशन आपको मिल सकें, ओके गुड़ लक धन्यवाद,